Hello everyone, welcome to class number 29 of Autodesk Maya 2020। तो गाइज प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने एक बुक की टेक्सचरिंग का प्रोसेस स्टार्ट किया और मैंने प्रीवियस क्लास में आप लोगों को मॉडल बनाना और कैसे अनरैप करते हैं वो सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को प्रीवियस क्लास में बताई। आज की क्लास में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप यूवीज को एक्सपोर्ट कर सकते हैं inside Photoshop and then Photoshop के अंदर हम लोग कैसे रेफरेंस इमेजेस के हेल्प से अपने टेक्सचर को क्रिएट करेंगे। प्रोसेस सिंपल होगा, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, तो आप लोग मेरे साथ फॉलो करें, वीडियो को स्किप ना करें, पूरी वीडियो को आप स्टार्ट से लेके एंड तक देखें, स्टेप बाय स्टेप आप इसे देखें ताकि आप पूरा यूवी का प्रोसेस समझ सकें एंड टेक्सचरिंग का भी आपको प्रोसेस ईजिली समझ में आ जाए। Alright guys, so hello everyone, welcome to GFX Gyan. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर रोशन। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। ऑलराइट क्लास, तो प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने यहाँ तक अपने मॉडल को रेडी कर लिया था एंड हम लोगों ने हमारी यूवीज को भी इस तरह से सेटअप कर लिया था। तो ये पूरा लेआउट हमारा रेडी हो चुका है। अब हम लोगों को क्या करना है, इस यूवी को एक्सपोर्ट करना है इनसाइड Photoshop, because यहाँ पे हम लोगों ने इस यूवी को रेडी किया मैनुअली। अब प्रीवियस जो हम लोगों ने फर्स्ट क्लास देखी थी टेक्सचरिंग की, वहाँ पे हम लोगों को टेक्सचर को बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी क्योंकि हम लोगों ने एक रेडीमेड टेक्सचर लिया था और हम लोगों ने हमारे यूवीज को उसके अकॉर्डिंगली सेट कर दिया था। बट यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया हुआ है, एक मॉडल को रेडी किया, कॉम्प्लेक्स शेप्स हम लोगों ने क्रिएट किए एंड then हम लोगों ने हमारे हिसाब से यूवी को यहाँ पे लेआउट करके सेट किया हुआ है। तो अब हम लोगों को टेक्सचरिंग का प्रोसेस भी मैनुअली करना पड़ेगा, जहाँ पे हम लोग Photoshop के अंदर टेक्सचर को बनाना स्टार्ट करेंगे। सो, सबसे पहले हम लोगों को काम क्या करना है, इस यूवी डेटा को, यानी कि ये जो लेआउट डेटा है इसे एक्सपोर्ट करना है ताकि इसे हम लोग एक टेम्पलेट जैसा यूज कर सके Photoshop में। सो, अब यू, इस यूवी को आपको एक्सपोर्ट करने के लिए आपके uv editor में एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मिलता है यूवी स्नैपशॉट का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको आपका फाइल लोकेशन आपको सिलेक्ट करना है कि आपका फाइल आपको कहाँ एक्सपोर्ट करना है। तो आप यहाँ पे ब्राउज कर लें। अब आपके फाइल का नाम दे दे कि आपका फाइल का नाम क्या होगा, जैसे मैं नाम दे देता हूँ इसे बुक यूवी मैप एंड मैं इसे सेव करता हूँ। एंड then यहाँ पे आप इमेज फॉर्मेट चूज़ कर लें, जेपैक, एंड उसके बाद में हम लोग सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे अपने साइज़ को, यानी हमारा आउटपुट साइज़ क्या होगा। तो आप यहाँ पे जो साइज़ देना चाहते हैं आप दे सकते हैं, अप टू फोर के, एट के, ट्वेल्व के, सिक्सटीन के। आप यहाँ पे वो वैल्यू टाइप कर सकते हैं। जितना हाई रेजोल्यूशन आप टेक्सचर बनाना चाहते हैं उतना हाई रेजोल्यूशन आप यहाँ पे यूवी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ऑलराइट, now उसके बाद आपको क्लिक करना है अप्लाई एंड क्लोज पे। Now before you click on apply and close, आप मेक श्योर कर ले कि आपका जो मॉडल हो वो ऑब्जेक्ट मोड पे हो, ऑब्जेक्ट मोड पे उसे रख ले and then click on this option apply and close.
जैसे आपने अप्लाई एंड क्लोज पे क्लिक कर दिया, अब आप नीचे देख सकते हैं saved file to your folder क्या नाम से, तो आपको यहाँ पे ये कंफर्मेशन आना ज़रूरी है। अगर ये कंफर्मेशन आ जाता है इसका मतलब आपका यूवी सेव हो चुका है। ऑलराइट, तो अब नेक्स्ट स्टेप है हम लोगों को जाना है Photoshop में और हम लोगों को आगे का प्रोसेस स्टार्ट करना है। तो let's go to Photoshop. Alright, तो जैसे आपने Photoshop को ओपन कर लिया, अब आप चले जाए file open, select the book UVW map जो आपने क्रिएट किया, इसे आप ओपन कर ले। अब आपको क्या करना है, इस पर टेक्सचर बनाना स्टार्ट करना है। तो अब टेक्सचर बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक रेफरेंस इमेज को यूज़ करूँगा। So if I go to file open textures, तो यहाँ पे मेरे पास ये इमेज है जिसका मैं इस्तेमाल करूँगा। तो let me just open this thing. तो you can see this is the image. अब इस इमेज को हम लोग यूज़ करेंगे अपने टेक्सचर बनाने के लिए। तो अब यहाँ पे हम लोगों के पास पेज है, ये साइड का है और ये हमारा इस तरह से कवर मिल जा रहा है। अब आप देखेंगे तो हमारे पास एक ही मिल रहा है, बिकॉज हम लोग क्या करेंगे, दोनों साइड एक ही टेक्सचर का इस्तेमाल करेंगे एंड पेजेस के लिए भी हम लोग इसी इमेज का यूज़ करेंगे। So now let's start. So if I just go to our rectangular marquee tool, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सिलेक्शन बनाऊंगा इस तरह से like this, and I will just simply say control C, copy करेंगे एंड हम लोग इसे यहाँ पे आके पेस्ट कर देंगे। Alright, so you can see texture थोड़ा सा छोटा होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम लोग इसे स्केल कर लेंगे। तो प्रेस कंट्रोल टी एंड आप इसे स्केल कर लें कुछ ऐसा, शिफ्ट दबा लें ताकि आप इसे एडजस्ट कर सकें like this. So I just scale it somewhere like this. इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, इसे स्केल कर लेंगे। If I just reduce the opacity, तो अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसे इस तरह से एज तक ओवरलैप करके रखा हुआ है ताकि ये मेरे पूरे लाइंस को ओवरलैप कर ले। आपको मेक श्योर करना है कि ये पूरे लाइंस आपके ओवरलैप हो, ना कि यहाँ पे कुछ इस तरह से आपका कोई आधा पोर्शन दिखाई दे। तो आप इसे सेटअप कर ले कुछ ऐसा like this. Alright, and just check it. Okay, अब आपको क्या करना है, इसकी ओपेसिटी को कंप्लीट कर लेना है, फुल कर लेना है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसका एक कॉपी तैयार करेंगे। तो I press control J like this, I press control T, right click, flip horizontal and then I just move it over here. इस जगह पे हम लोग क्या करेंगे, इसे मूव करके रख देंगे। एंटर दबाते हैं, ओपेसिटी कम करते हैं एंड चेक करते हैं इसके पोजीशन को। तो we can just move it a little bit like this. तो ये ओवरलैप होने चाहिए हमारे सारे edges. Now let's just increase the opacity. अब हम लोग क्या करेंगे, ये बैक पोर्शन है, इसे हम लोग लेके आएंगे। तो let's take marquee tool again, again selection बना लेना है ऐसा, and will say control C, कंट्रोल वी, यहाँ पे हम लोगों को पेस्ट कर लेना है and then let just place it over here. उसके बाद हम लोग कंट्रोल टी दबा के इसे स्केल करेंगे ताकि हम लोग इसे अलाइन कर सके प्रॉपरली इन बुक्स के कवर्स के साइड में कुछ ऐसे। ओके, तो हम लोगों को इसे प्रॉपरली एडजस्ट कर लेना है, अलाइन कर लेना है। नाउ आफ्टर डूइंग दिस, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम लोगों को कुछ प्रॉपरली कनेक्शन नहीं मिल रहा है, यहाँ पे ये कट हो रहा है, ये ओवरलैप नहीं हो रहा है प्रॉपरली। तो आप यहाँ पे थोड़ा बहुत और एडजस्टमेंट कर सकते हैं। कंट्रोल टी दबाएं, शिफ्ट के साथ में इसे थोड़ा सा इस तरह से स्ट्रेच करें ताकि ये ओवरलैप हो जाए। और कर लेते हैं हम लोग like this. Then I can just move this one behind all the covers. Layer order हम लोग चेंज कर सकते हैं जस्ट टू चेक। देन आप क्या करें, यहाँ पे एक नया लेयर बनाएं। अब आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ले stamping tools and just try to fix it. अब आप यहाँ पे हीलिंग ब्रश टूल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हीलिंग ब्रश टूल लेके आप यहाँ पे सैंपल ले लें like this and you can just start filling this things. तो इस तरह से आप इसे फिल कर सकते हैं like this. So you can see how it merges like this. तो आप हीलिंग ब्रश टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहिए तो यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं स्टैम्प टूल का भी। तो स्टैम्प टूल आप ले लें, यहाँ पे आप सैंपल सेलेक्ट कर लें and then you can just start cloning and stamping. तो यहाँ पे आप धीरे धीरे क्या कर लें, यहाँ पे इसे इस तरह से स्टैम्प कर लें। तो healing brush tool, stamp tools, इनका आप यूज़ करके पूरा का पूरा क्लीनअप का प्रोसेस कर लें। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ऐसे पूरा सैंपल लूँगा एंड क्विकली इस तरह से हीलिंग कर लेता हूँ और इसे सीमलेस एक टेक्सचर जैसा क्रिएट कर लेता हूँ। Okay, so I just quickly do that thing and मैं आपको फाइनल रिजल्ट दिखाता हूँ।
और I guess तो ये इस तरह से हम लोगों ने क्लोनिंग स्टैंपिंग कर लिया। अब उसके बाद हम लोगों को पेजेस को लेके आना है। So I just select this page. तो हम मार्की टूल लेते हैं and I just select this page, control C paste करेंगे हम लोग यहाँ पे कॉपी करके। Let's just paste it over here. Control T दबाते हैं, रोटेट करेंगे एंड हम लोग इसे यहाँ पे पोजीशन कर लेंगे। तो you can just scale it like this, इस तरह से, and then you can just simply make copies and आप इसे यहाँ पे भी इस तरह से रख लेंगे। You can just make multiple copies, तो इसे आप प्लेस करके रख लें लाइक दिस। तो ये वेरी सिंपल एंड क्विकली आपका इस तरह से टेक्सचर का लेआउट हो चुका है। आपने Photoshop में इस तरह से टेक्सचर बना लिया। अब आपको क्या करना है, इसे सेव कर लेना है। तो go to file, save, and मैं इसे सेव कर दूंगा जेपैक फॉर्मेट में ही, because this is going to be my texture. तो हम लोग इसे नाम दे देते हैं book texture, something like this. Alright, and just save it. Okay, तो ये हमारा फाइल टेक्सचर सेव हो चुका है। अब हम लोगों को क्या करना है, इस टेक्सचर को अप्लाई करना है हमारे ज्योमेट्री के ऊपर। तो चलिए चलते हैं माया में। सो, माया में आने के बाद में ये आपका मॉडल है। अब आपको क्या करना है, सिंपली राइट क्लिक करना है, एक नया मटेरियल असाइन करना है। आई अप्लाई अ लैम्बर्ट, मैं इसे नाम दे देता हूँ book. Okay, and then just go to colour option, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। टू डी texture, file, file पे जैसे आप क्लिक कर लेंगे, अब आपको यहाँ पे इमेज नेम मिल रहा है, just click on this option and now select your book texture and आप इसे ओपन कर लें। ठीक है, तो ये टेक्सचर आपका अप्लाइड हो चुका है। अब आपको यहाँ पे टेक्सचर देखना है तो सिंपली आपको क्लिक करना है इस ऑप्शन पे, टेक्सचर पे, and now you can see आपका जो बुक का टेक्सचर आपने Photoshop में बनाया है वो यहाँ पे हो चुका है अप्लाई। ठीक है, एंड सेम अगर हम लोग यहाँ पे आ जाए अपने uv editor के अंदर तो आप देख सकते हैं जैसा हम लोगों ने अपने यूवी को सेटअप किया था वैसा हमारा यहाँ पे टेक्सचर भी हो चुका है रेडी एंड सेट हो चुका है। So this is how you can just texture a simple low poly geometry. एक बुक जैसे शेप और बुक जैसे ज्योमेट्री को आप इससे टेक्सचर कर सकते हैं और एक क्विकली आप एक सिंपल से मॉडल को रेडी कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, तो I hope आप लोगों को यहाँ पे ये बुक टेक्सचरिंग का प्रोसेस समझ में आया होगा। uv mapping कैसे करते हैं, Photoshop के अंदर आप टेक्सचर्स को कैसे क्रिएट करेंगे, कैसे आप यूवी के हेल्प से टेक्सचर को सेटअप कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें मेरे ख्याल से आप लोगों को समझ में आ चुकी होगी। एंड आप लोग इसे प्रैक्टिस करें, आपके वर्क्स आप लोग मेरे साथ शेयर करें इंस्टाग्राम पे, या फिर आप मुझे डीएम कर सकते हैं, या फिर आप लोग मुझे टेलीग्राम पे भी उसे मैसेज करके बता सकते हैं। टेलीग्राम के ग्रुप को अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, तो आप वहाँ से टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें और अपने वर्क्स मेरे साथ शेयर करें। ऑलराइट गाइस, तो आई होप आप लोगों को आज की क्लास पसंद आई। क्लास पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर ले, ताकि ऐसे ही एक्साइटिंग वीडियोस की और ट्यूटोरियल वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए keep watching and keep learning.